Dear students, uh, now we are going to do the exercise of merging uh, files in SPSS. चलिए आइए देखते हैं कि हम ये कमांड कैसे परफॉर्म करते हैं SPSS software में। स्टूडेंट्स, हमारे पास ये एक फ़ाइल है जिसमें डाटा हमने ऐड किया है एक साइड का, और इसमें हम हम ऐड करना चाहते हैं डाटा जो हमारे पास दूसरी साइड से आया है। तो हम कैसे इसमें ऐड करेंगे? हम डाटा में जाएंगे, डाटा में जाकर हम मर्ज फाइल्स की जो है जो ऑप्शन उसको क्लिक करेंगे और उसमें ऐड केसेस के ऊपर क्लिक करेंगे। ऐड केसेस के ऊपर आप जब क्लिक करेंगे तो मेरे पास फाइल टू टू ऑलरेडी ओपन है सिस्टम में, तो मैं आ, उसको सेलेक्ट करूँगा, कंटिन्यू करूँगा और यहाँ पर क्योंकि वेरिएबल सारे सिमिलर हैं, वेरिएबल्स चेंज नहीं है कोई भी, तो वो ऑलरेडी सारे सेलेक्टेड हैं। अब हम मैं इसको अगर ओके करूँगा तो मेरे पास जो फाइल टू का डेटा है, आपने देखा कि वो ऐड इन हो गया है। आ, पहले ये ट्वेंटी वन का डाटा सेट था और अब फोर्टी टू का हो गया। तो अब हम इसी तरह देखते हैं कि अगर हमारे पास आ, कोई ऐसी फ़ाइल हो जो हमने आ, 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 करनी है कंप्यूटर से लोकेट, तो वो कैसे करते हैं। तो मैं इस option an external S P S S statistics data file इसको क्लिक करूँगा, ब्राउज़ करूँगा। यहाँ पे मेरे पास ये फ़ाइल थ्री है, इसको मैं ओपन करना चाहता हूँ, कंटिन्यू करूँगा तो यहाँ पर सारा वही डाटा जो है आ, वो मेरे पास आ गया है। और यहाँ पे एक वेरिएबल I Q का है जो कि अनपेयर है, बाकी सारे पेयर्ड है। तो मैं ओके पे क्लिक करूँगा तो ये आपके पास कमांड आ गई कि ऐड ये प्रोसीजर एग्जीक्यूट हो गया। तो अगर अब हम अब देखें तो अब 21 से डाटा जो है 42 से डाटा 63 का हो गया, यानी हमने दो फाइल्स में जो डाटा था 21 21 का, वो इस मास्टर फाइल जिसको हमने फाइल वन का है उसमें ऐड कर लिया। तो स्टूडेंट्स, अगर आपने वेरिएबल ऐड करना है एक जो है सिर्फ अपने जो एग्जिस्टिंग फाइल है जिसके ऊपर आपके पास दूसरे वेरिएबल्स का डाटा तो है पर एक वेरिएबल जो है आप और ऐड करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम डाटा में जाएंगे, मर्ज फाइल्स और ऐड वेरिएबल्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जो है वो वेरिएबल की इंफॉर्मेशन जहाँ पे सिमिलर रिस्पोंडेंट की पड़ी है उसको ओपन करेंगे और उसमें से ब्राउज़ करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर ये I Q का वेरिएबल है जिसको हमने ऐड करना है, तो वो ये सिलेक्ट होके आ गया, बाकी सिमिलर वेरिएबल है। इसको ओके करेंगे।
तो ये एग्जीक्यूट हो गई कमांड। तो पहले आपके पास IQ का वेरिएबल नहीं था, अब जब हमने वो फाइल थ्री से ब्राउज़ करके उसको मर्ज किया तो वो ऑब्जर्वेशंस जो हैं इन 21 रिस्पॉन्डेंट्स की यहाँ पे ऐड इन हो गई हैं। तो मर्ज फाइल की ऑप्शन आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं SPSS software में। जब आपने बड़े कोई डाटा सेट पे काम करना है तो आप जो डिफरेंट जगह से डाटा आ रहा है उसको एक मास्टर फाइल में जो है वो इंटीग्रेट कर सकते हैं विदाउट ओपनिंग दोज फाइल्स और without copy pasting the data from those files. और दूसरी तरफ आप अगर एक वेरिएबल दोबारा से जाके रिस्पॉन्डेंट से उसके ऊपर डाटा ला, ला रहे हैं तो बजाय कि आप सारा डाटा दोबारा से री एंटर करें, आप स्पेसिफिकली उस एक वेरिएबल का डाटा भी एंटर कर सकते हैं by using the option of merge file.